फिर शेहर में आ गये क्या बात है इसमें दिक्कत क्या है ये बढ़िया है फिरसे वही दिवारे और वही पुराने नियम थोड़े दिनों में तुम भी इसे तंग आ जाओगे मैं तुम्हें डून लूंगा दोस्त वो यही है मैं महसूस कर सकता हूँ नमस्ते मेरा नाम जूड़ी है मेरा सवभाग यह है कि मुझे अफदार को ये शेहर दिखाने की जिम्मिदारी सौपी गई है और आप जरूर होंगे सोका कटारा और टॉफ हमारे खूपसरा चेहर में आपका स्वागत है तो क्या हम शुरू करें हां हमारे पास अगनी देश क सेना के बारे में एक जानकारी है जो हम प्रिथ्वी राजा को तुरंद देना चाहते हैं बढ़िया चलो हमारा सफर शुरू करें और फिर मैं आपको अपना नया घर दिखाऊंगी आपको वो जरूर पसंद आएगा शायद तुमने ठीक से सुना नहीं हमें राजा से बहुत सारी दिवारे हैं बारी दिवारे हमारी रक्षा करती हैं और अंधरुनी दिवारे कानून और शांती बनाये रखने में मदद करती हैं यहां पर शहर में नए आने वाले लोग रहते हैं और शिल्पकार और कारीगर भी लोग जो हातों से कांग करते हैं यहां कितनी रोनक है हाँ पर हर को एक जजा नहीं होता पता नहीं सारे गरीब लोगों को एक ही जगह पर क्यों रखा जाता है शाय दिसले में यहां पहले कभी नहीं आया बिक्षों ने हमें जो तौर तरीके सिखाय थे वह यहां सिर्फ बिलकुल ललग है जो की घर है आर्थिक दफ्तर तुकानों और् रेष्टृ व porch विश्वविद्याले का हाहां बासिंग से विश्वविद्याले के प्रोफिसर से मिले थे आपका गर यहां से ज़्यादा दूर नहीं है उस दिवार के अंदर क्या है? और वो अजीब सी टोपी पहने हुए कौन है? दिवार के अंदर शाही महल है और वो लोग परिशत के आदमी है जो की बासिंग से का सांस्कृतिक संग है वो हमारे सभी रिती रिवाजों के रक्षक हैं अब हम राजा से मिल सकते हैं? ओ नहीं, कोई भी मुँ उठाकर पृत्वी राजा से नहीं मिल सकता तो ये रहा आपका नया घर एक और अच्छी ख़बर आपके पृत्वी राजा से मिलने की दर्फास पर गौर किया जा रहा है और एक महीने में ये पूरी हो जाएगी आम तोर पर और वक्त लगता है एक महीना? असल में छे से आठ हफतों में